हाय, आ, हम लोग Aadhar Institute जयपुर हैं, जयपुर में, जहां पर RPSC school lecturer biology की हम लोग कोचिंग शुरू करने वाले हैं 22 अक्टूबर से। बाईस अक्टूबर की दोनों तरह की कोचिंग शुरू होगी, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। ऑफलाइन का टाइम 22 अक्टूबर को सवेरे 9 बजे है। ऑनलाइन आप किसी भी वक्त पर ज्वाइन कर सकते हो क्योंकि हम लोग रिकॉर्डेड पर बेस्ड होते हैं ऑनलाइन के लिए। ऑनलाइन के बारे में थोड़ी सी एक अच्छे से जानकारी दे दूं कि ऑनलाइन सिर्फ रिकॉर्डेड पर बेस्ड नहीं होता, इसमें लाइव पर हम आप, हम लोग आपके साथ अराउंड डेली या अल्टरनेट डेज बैठेंगे। डेली या alternate days, depends on the requirement और द प्रेशर ऑफ एग्जाम, उसके अनुसार ये बात बदलेगी। uh, इसका जो डेली वाला फंडा होगा वो ये कि हम आपको डेली डेली शेड्यूल बताएंगे कि आपको अगले तीन दिनों में क्या करना है। रिकॉर्डेड में जो हम लोग चूंकि बनाने की अवस्था में है, एक हफ्ते में पाँच से लेकर छः वीडियो अपलोड किए जाएंगे। आपके जो ऐप होगा iGuruji ऐप, आप लोगों ने डाउनलोड कर लिया होगा अभी तक। iGuruji ऐप एंड्रॉयड ऐप है। आ, जिनको ऐप से ऐप में थोड़ा अनकंफर्टेबल लगता है, मोबाइल में अनकंफर्टेबल लगता है, उनके लिए लैपटॉप वर्जन भी तैयार है, वो चाहें तो लैपटॉप पर शिफ्ट कर सकते हैं अपने आप को, बट कोई भी एक ही डिवाइस पर आपको काम करना होगा। आ, यहाँ हमने ओवरऑल एक ऑफर दिया था कि फ्री आपकी कोचिंग हो सकती है अगर आप एटलीस्ट 75% नंबर लेके आए तीन दिन की तैयारी में। तीन दिन की तैयारी इसलिए क्योंकि हम चाहते थे सभी लोगों की जो दौड़ हो, जो आ, समय हो, सबको बराबर मिले, सबको बराबर कंटेंट मिले, तो वो एक फेयर कंपटीशन होता है। और इस कंपटीशन में ठीक है, आ, जितने लोगों ने, लगभग सत्तर लोगों ने एग्जाम दिया था और उसमें से पचहत्तर परसेंट किसी के भी नहीं आए, बट लेकिन कुछ लोगों ने बहुत शानदार प्रयास किया। मिस्टर हरमेंद्र, खुशबू जी, राम रामवीर यादव, कोमल शेखावत जी, रमेश कोहली जी और मंजू सुखा सखुनिया जी, इन लोगों ने पचास प्रतिशत से ज़्यादा नंबर लिए। बाकी लोगों के जो नंबर हैं वो जैसे भी आप चाहें देखना चाहें तो वो देख लीजिए, स्क्रीन के ऊपर हैं। अगर आपको आपका नाम पता है कि iGuruji ऐप ने अपने आप में अपने आप को किस तरीके से रजिस्टर किया हुआ है तो आप अपना रिजल्ट देख लीजिए। ये लगभग सभी लोगों का रिजल्ट मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, जिसका भी आप देखना चाहें वो आप देख लीजिए। इन लोगों ने ये पहला जो नंबर होता है, पहली जो रो है, वो कितने नंबर, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, कितने सही हैं और कितने गलत हैं और नंबर कितने आए। ये लास्ट वाली रो मार्क्स ऑब्टेन है। तो ये कुछ लोगों के लगभग इकहत्तर लोगों ने है, उसमें पहले नंबर पे एक्चुअली मैंने दिया था, वो ट्रायल लेने के लिए हमें देना होता है। तो question attempted, correct answer, wrong answer and marks obtain, इस आधार पर होता है। खैर, जो कोर्स शुरू होने वाला है वो आपको बड़ा समझ में आ गया होगा। उसके अलावा एक और बात, 22 अक्टूबर के अराउंड ही हम लोग अपना स्टडी मटेरियल भी रिलीज कर रहे हैं।
जो अभी सिर्फ इंग्लिश, अ, हिंदी मीडियम का है। इंग्लिश मीडियम का स्टडी मटेरियल कब आएगा, इंग्लिश मीडियम का वीडियो कोर्स कब शुरू होगा, उसके लिए आप iGuruji-biology जो हमारा Telegram group है, iGuruji-biology, आप उसको ज्वाइन करके रखें। मैं समय समय पर उसमें एग्जैक्टली बताता रहूँगा हम कब क्या शुरू करने वाले हैं। आ, पूरे का पूरा वीडियो देखें, क्वेश्चंस का लेवल देखें और, आ, ये और अश्योर कर लें कि एक्चुअली हमने वाकई उन्हीं दस वीडियोस में से दिया था जो आपने देखे होंगे। कुछ लोग शायद एग्जाम दे भी नहीं पाए, कोई बात नहीं, आगे कभी और मौका लगेगा तो एक बार फिर हो सकता है आपको मौका लग जाए कि इस तरह का हम एक, अ, टेस्ट कंडक्ट कराएँ जिसमें हमने ओवरऑल free coaching का आपसे कहा था, स्टडी मटेरियल उसमें पेड था, जैसा कि मैं अपने आप को, अ, मैं अपने शब्दों पर अडिग रहूँगा, जैसा कि मैंने यूट्यूब वीडियो के ऊपर भी आपको बताया था। खैर, जो भी आपकी क्वेरी है मेरे व्हाट्सएप नंबर nine three one four five zero three zero, four seven zero पर आप मुझे पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, या अगर आप Telegram group पर जुड़े हुए हैं, Telegram group में आप लिख दीजिए अगर आपकी कोई पर्टिकुलर क्वेरी और मैं अगर जवाब दे सकने में सक्षम हूँ तो मैं कोशिश करूँगा आपके लिए। आप ये जो आगे वीडियो देख रहे हैं, उन्नीस तारीख की शाम को एक लाइव सेशन लिया था हमने, जिसमें कि क्वेश्चन पेपर को पूरा का पूरा डिस्कस किया था, लाइव पर हमने इसको सॉल्व करवाया था, उसी की एक रिकॉर्डेड एडिटेड, अ, ये वीडियो है, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें आपके काम की नहीं हो सकती, अननेसेसरी आपका समय व्यर्थ जाएगा, तो उसलिए ये एक एडिटेड वीडियो है जिसमें हमने सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन को लिया है, बीच की सारी की सारी बातों को काटने का प्रयास किया है। डीएनए के अवशोषण स्पेक्ट्रोस्कोपी से संबंधित प्रयोग करने के लिए आप किस तरह के लैंप का उपयोग करोगे? डीएनए का अवशोषण करना है, कौन से, अ, वेवलेंथ होती है डीएनए की? दो सौ साठ नैनोमीटर। और दो सौ साठ नैनोमीटर के लिए आपको कौन सा लैंप लगेगा? हाइड्रोजन लैंप या ड्यूटेरियम लैंप? ये वाले सारे के सारे, ये दोनों जो लैंप हैं ये विजिबल स्पेक्ट्रा के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, ये वहां वीडियो में मैंने बता रखा है। निम्न में से कौन सा कथन गलत है? ऑनलाइन क्लास शुरू कर चुका हूं मैं, नया बैच जैसा कुछ नहीं होता। I believe in the recorded and the daily live session, वो मैं आपको भी बत-, बीच में बताऊंगा। कलरीमीटर से सैंपल का गुणात्मक मूल्यांकन किया जा सकता है, यस, इसीलिए इस्तेमाल किया जाता है, ये बात सही थी। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर से qualitative as well as quantitative दोनों प्रकार का जो एनालिसिस है वो किया जा सकता है, सही बात थी। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के एब्जॉर्प्शन का एनालिसिस करता है, न कि इमिशन का। शब्दों का ध्यान दीजिएगा, ये स्टेटमेंट गलत है। Answer is C. अगला सवाल, प्रकाश द्वारा प्रकाशित, अ, तरंगों के अवशोषण संबंधित नियम, ठीक है, पदार्थों द्वारा अवशोषित तरंगों, प्रका-, प्रकाश की तरंगों के अवशोषण संबंधित नियम जितने भी होते हैं उसको आप वैसे जानते हो बियर्स, बियर्स लॉ, लेकिन उसका पूरा नाम क्या था असल में ये क्वेश्चन था। तो इनमें से कौन सा वैज्ञानिक उस पूरी लाइन में सम्मिलित नहीं है? बियर और लैम्बर्ट तो आपको पता है, और जो तीसरा व्यक्ति था वो बाउगर था। Founder was not the person.
Founder was not the person. Sufiya ji, अगर आप मेरे रेगुलर वीडियोस भी देख लेती तो शायद आपको पता लग जाता, कोई बात नहीं। इनमें से कौन सी टिश्यू कल्चर टेक्निक की सीमाएं नहीं कही जा सकती? कौन सा एक लिमिटेशन नहीं है? अस्थिरता एक लिमिटेशन है क्योंकि बहुत ज्यादा अनस्टेबल, आपको नहीं पता अगला क्या होने वाला है। ये बहुत धीमे होता है। आपका एक एक्सपेरिमेंट लगाया, पंद्रह दिन बाद आपको पता चलता है कंटेमिनेशन हो गया, और कम अगर, अगर सब कुछ सही भी चला गया तो कम से कम एक महीने बाद रिजल्ट आता है। कच्चे माल की अनुपलब्धता, नहीं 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 नहीं, ये सीमा नहीं है। ठीक, अ, कच्चे माल की अनुपलब्धता ये सीमा नहीं है, सीमा नहीं कही जा सकती, और ये बहुत महंगी प्रक्रिया है, ये भी एक सीमा है इसकी। Answer is C. Laminar air flow में हवा की दिशा कौन सी नहीं रखी जा सकती? मैंने आपको कल भी शायद, अ, टिश्यू कल्चर की, अ, क्लास ली थी मैंने, और तब मैंने यहां पर इस व्यक्ति को बिठाया था। अंदर से बाहर की ओर, ऊपर से नीचे की ओर और नीचे से ऊपर की ओर। अंदर से बाहर की ओर तो होती ही होती है, तो ये तो होएगा ही होएगा। आपने नहीं रखी जा सी-, जा सकती पूछा था। ऊपर से नीचे भी रखना ही पड़ेगा, और अंदर से बाहर की ओर, मैंने क्या गलत निशान लगा दिया, एक मिनट, ऊपर से नीचे की ओर रखा ही जाएगा, अंदर से बाहर की ओर रखा ही जाएगा, लेकिन नीचे से ऊपर की ओर कभी नहीं रखी जाती। टिश्यू कल्चर का जो लेमिनार एयर फ्लो है, अगर आपने उसको ध्यान से देखा है, और ऐसा डायग्राम में मैंने पीटीसी का जो वीडियो डाला हुआ है उसमें साफ-साफ बता रखा है निम्न में से कौन से एक दूसरे से संबंधित हो गए। This is the most beautiful question और मोस्ट ट्रिकी क्वेश्चन। आप लोग जवाब देते तो मुझे अच्छा लगेगा। इस वक्त जो लोग मुझे सुन रहे हैं, जस्ट आंसर इज, कौन सी चीज एक दूसरे से संबंधित नहीं हो सकती? चलिए आंसर कीजिए एक बार, सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। छब्बीस लोग देख रहे हैं, छब्बीस के आंसर तो आने ही चाहिए, क्या बात है। हाँ भाई जवाब तो दीजिए। जेनेटिक्स आपको पढ़ी है आपने बहुत अच्छे से, और मैंने बहुत प्यारा वीडियो बनाया था। कौन सा एक दूसरे से संबंधित है? राजेश कुमार जी का आंसर है बी, असलम खान जी का आंसर है सी, और कंसेप्चुअल जूलॉजी दैट्स ब्यूटीफुल। और बड़े प्यारे प्यारे लोग हो, और मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था। आंसर इज बी। ये एक दूसरे के विपरीत होते हैं, उत्परिवर्तन नहीं होता। जिन्होंने ये, आ, सी आंसर दिया है, यहां ध्यान रखना विविधता।
क्रॉसिंग ओवर और वेरिएशन ये एक दूसरे से रिलेटेड हो सकते हैं, क्रॉसिंग ओवर और म्यूटेशन रिलेटेड नहीं हो सकते, प्लीज ध्यान दीजिएगा, बहुत प्यारी बात है। लिंकेज का विविधता से कोई रिलेशन हो ही नहीं सकता। इसी प्रकार से स्वतंत्र अपव्यूहन और क्रॉसिंग ओवर का भी एक दूसरे से कोई रिलेशन नहीं है। देखा जाए तो एक रिलेशन जरूर होता है कि स्वतंत्र अपव्यूहन का अपवाद होता है लिंकेज, स्वतंत्र अपव्यूहन का अपवाद होता है लिंकेज, लेकिन रिलेशन नहीं होता इन दोनों के बीच में। उत्तर क्या आएगा? Answer is B. That's beautiful, मजेदार क्वेश्चन था। हेपा फिल्टर्स का सबसे पहले उपयोग किस लक्ष्य के लिए, किस काम के लिए किया गया था? जो चीज आप सोच भी नहीं सकते असल में इसके लिए किया गया था। हवा में पैदा होने वाले जो रेडिएक्टिव का कंटेमिनेंट्स होते हैं उनको रोकने के लिए। मैनहट्टन जो न्यूयॉर्क का जगह है वहां पर इसका पहली बार, अ, बिल्डिंग्स को क्लीन रखने के लिए इस्तेमाल किया गया था कि सांस प्रॉपर आएगी। ये बहुत प्यारा क्वेश्चन था। मीडिया की मात्रा अगर दो से ढाई लीटर है और हम एक सौ इक्कीस डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह पीएसआई दबाव पर ऑटोक्लेव की प्रक्रिया कर रहे हैं तो हमें कम से कम यह परिस्थिति कितनी देर के लिए देनी होगी? उत्तर है चालीस मिनट। रट्टाफिकेशन था, दिमाग नहीं लगाना था इस पर। ये बहुत प्यारा क्वेश्चन था, I love it. इनमें से कौन सी चीज कोशिका सिद्धांत के अपवाद हैं? और इसका जो उत्तर था वो था उपरोक्त सभी। ये मैंने यूट्यूब क्लास जो iGuruji पे क्लास है उसमें अच्छे से एक्सप्लेन भी किया था इसको मैंने। कोशिका सिद्धांत के अपवाद क्या थी कोशिका सिद्धांत? भैया एक ही, एक ही सेल के अंदर सब कुछ हो रहा है यहाँ पर, जबकि शरीर की जो परिभाषा होती है उसमें, अ, एक शरीर कई सारी कोशिकाओं का मिलकर बना होता है और पता नहीं क्या क्या इस तरह की बातें थी, वो इनमें से किसी पर भी लागू नहीं होती। एक ही कोशिका में सभी जगहों पर सब कुछ हो रहा होता है। ये अगेन वर्स्ट क्वेश्चन, जो कि बायोलॉजी वाले बेचारे घबरा जाते हैं इस क्वेश्चन को। <laughs> अगेन गंदा क्वेश्चन था। एटीपी के निर्माण में माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा चलाए जाने वाले इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में किस आयन की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण होगी? और मैं जानता हूं बहुत सारे लोगों ने ये वाला उत्तर लगाया था, लेकिन ध्यान दीजिएगा इलेक्ट्रॉन आयन नहीं होते। Electrons are not ion. Ion क्या होता है? प्रोटॉन्स। और प्रोटॉन को कैसे लिखते हैं? हाइड्रोजन आयंस, जिसकी कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के दौरान में पंपिंग होती है बाहर की ओर और, और अंततः ये अंदर की तरफ फ्लो करता है, जिसकी वजह से एटीपी बनने लग जाता है। ठीक है, कॉपर और सोडियम कहीं भी इन्वॉल्व नहीं होते। महत्व, सबसे महत्वपूर्ण पूछा था मैंने। कॉपर होता तो है साइटोक्रोम, आ, जो अपना साइटोक्रोम ऑक्सीडेज यानी कि एंजाइम कॉम्प्लेक्स चार में, लेकिन महत्व, सबसे महत्वपूर्ण बात, इनमें से किसमें बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज नहीं पाया जाता? ग्लाइकोजन में अल्फा वन फोर होता है भैया, बाकी सबके अंदर बीटा वन फोर होता है।
यहां पर दूसरा प्रश्न भी उठ सकता था कि ये किसका पॉलीमर है, ग्लूकोज का, ये किसका पॉलीमर है, नागा और नाम का, ये किसका पॉलीमर है, नाग का। हाँ जी, यूनिसेलुलर की कैटेगरी में नहीं आता, हाँ यूनिसेलुलर की कैटेगरी में आता है, लेकिन, uh, it's exception of, uh, this your, uh, cell theory, कोशिका सिद्धांत का एक्सेप्शन है असलम जी। कोशिका अंगक, अगर आपने मेरा वो सेल बायोलॉजी फाउंडेशन का वीडियो सुना था तो अंगक की परिभाषा होती है जो किसी कला से बंधित हो, यानी कि एनक्लोज्ड हो। आपकी अंतःप्रद्रव्यी जालिका कला से बंधित नहीं है, ये कला के इन्वेजिनेशंस हैं, इसमें कला होती ही नहीं है और इसमें कला होती ही नहीं है। उत्तर है उपरोक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन सा गुण सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है? अगेन मोस्ट इंटेलिजेंट क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि आपने कभी सोचा ही नहीं था कि सत्तर एस राइबोसोम सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। Have a beautiful smile. आप कहोगे नहीं हमने तो सत्तर एस राइबोसोम प्रोकैरियोट्स में पढ़ा है। अरे भैया, जब भी आप यूकैरियोटिक कोशिका बनाते हो तो दो लोगों को खड़ा कर देते हो प्लांट में, तो एक का नाम होता है क्लोरोप्लास्ट और एक का नाम होता है माइटोकॉन्ड्रिया। और इसी प्रकार से जब एनिमल सेल बनाते हो तो एक व्यक्ति को खड़ा करते हो माइटोकॉन्ड्रिया, और दोनों के अंदर सत्तर साल वाला ये भाई बैठा हुआ है, सेवेंटी एस राइबोसोम। हाँ या ना? ये बड़ा इंटेलिजेंट क्वेश्चन था। क्लोरोप्लास्ट की उपस्थिति बहुत सारे लोगों ने लगाया होगा, मैं जानता हूं लगाया होगा, और हो सकता है तारककाय की उपस्थिति भी लगा दिया हो। तारककाय आपके प्लांट्स में नहीं होती, ठोस फ्लैजिला तो किसमें भी नहीं होती। ल्यूवन हॉक ने अपना कार्य कौन सी किताब में प्रकाशित किया था? माइक्रोग्राफिया किसकी थी? रॉबर्ट हुक की। सिस्टमा नेचुरी किसकी थी? अपने कैरोलस लिनियस की। ओरिजिन ऑफ स्पीशीज डार्विन की। Secret of nature. Cell lineage का नियम, इसको अगर दूसरे तरीके से बोले ओमेनिस सेल्यूला, सेल्यूला ए सेल्यूला, किसने कहा था? रुडोल्फ विर्चो।
एपिजेनेसिस का जो कंसेप्ट दिया था वो मिस्टर वुल्फ ने दिया था, श्वेमरडैम ने होमनकुलस किया था, इन्होंने कहा था कि वो एक्वायर्ड कैरेक्टर्स आगे जाएंगे। जीन पूल को परिभाषित करते समय कौन सा तथ्य सम्मिलित नहीं किया जाता? ये पूरी की पूरी पॉपुलेशन के बारे में बात करता है, सारी की सारी जेनेटिक वेरिएबिलिटी के बारे में बात करता है, सभी जीन्स और उनके अलील्स के बारे में बात करता है। तो आंसर क्या हो गया? डी। बड़ा शानदार है। हेमीजाइगस, ये प्यारा सा क्वेश्चन था भाई साहब, मैंने इसको अच्छे से एक्सप्लेन भी किया था कि ये मामला इसको बोलते हैं कि जब कोई जीन या अलील एक अकेले घूमता रहे, यहां पर इसका कोई साथ का हो ही ना, तो उसको बोला जाता है हेमीजाइगस। ये वाली डेफिनेशन होती है हेटेरोजाइगस की और ये डेफिनेशन होती है होमोजाइगस की। दो क्रोमोसोम पर आमने सामने एक ही जीन के दो अलग अलग अलील प्रेजेंट हो, दो क्रोमोसोम पर आमने सामने एक ही जीन के एक ही प्रकार के अलील प्रेजेंट हो, लेकिन दो क्रोमोसोम में एक ही क्रोमोसोम पर एक जीन का एक ही प्रकार का अलील हो। <coughs> निम्न में से किसको समझाने के लिए आपको एक होमोजाइगस कंडीशन की आवश्यकता होगी? ध्यान रखना सिर्फ एक चीज के लिए होमोजाइगस की आवश्यकता रहेगी और वो है रेसेसिवनेस। इनकम्प्लीट डोमिनेंस हमेशा हेटेरोजाइगस में पता चलती है, सूडो डोमिनेंस हेटेरोजाइगस में पता चलती है, को डोमिनेंस का भी हेटेरोजाइगस से पता चलता है, और आंसर होगा उपरोक्त में से कोई नहीं। एक जीन अगर कई लक्षणों को प्रभावित करने लग जाए तो इसको क्या बोलते हैं? प्लियोट्रोपिज्म। लेकिन अगर उल्टा हो जाए कि कई जीन मिलकर एक ही को अगर कर रहे हो तो उस, वो किसके अंदर आएगा? इंटरेक्शन ऑफ जीन्स, और उसका एक उदाहरण होता है एपिस्टेसिस। मल्टीपलिज्म कभी नहीं हो सकता। एटाविज्म होता है कि किसी पूर्ववर्ती ट्रेट का वापस से आ जाना, आपके पूंछ आ गई। आर्बर और स्मिथ को नोबेल प्राइज 1978 में मिला था, 1975 में वो अपना कार्ल वॉन फ्रिश को मिला था, 1969 में शायद मिस्टर हरगोविंद खुराना को मिला था, और 1980 का तो मैंने यूं लगा दिया था। इनमें से कौन सा एंजाइम फास्फोडाइस्टर बॉन्ड को बनाने में सम्मिलित हो सकता है? लाइगेज तो होता ही है, सबको पता था। डीएनए पॉलीमरेज भी देखा जाए तो फास्फोडाइस्टर बॉन्ड ही बनाता है, और टोपोआइसोमरेज तोड़ता और बनाता दोनों है, तो आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। कौन सा एंजाइम आरएनए कंपोनेंट्स को तोड़ने की क्षमता रखता है? सारे रखते हैं। आरएनएज एच खुद ही कह रहा है कि मैं आरएनएज हूं। मूंग बीन न्यूक्लिएज, मैंने चूंकि डीएनएज या आरएनएज नहीं बोला है, मैंने न्यूक्लिएज बोला है। S one nuclease, again nuclease बोला है मैंने, तो आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी।
कौन सा रसायन, ये मैंने अच्छे से एक्सप्लेन भी किया था, आरडीटी का जो, अ, बेसिक्स का वीडियो था उसके अंदर मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है इसको कि आपको कंफ्यूज नहीं होना है मिथिलीन ब्लू और ब्रोमोफिनोल ब्लू को लेके। एथिडियम ब्रोमाइड आपका पिंकिश और थोड़ा वायलेट पिंकिश सा आपका कलर देता है, एस वाई बी आर आपके रियल टाइम पीसीआर में इस्तेमाल होता है। फिर मिथिलीन ब्लू और ब्रोमोफिनोल ब्लू, ब्रोमोफिनोल ब्लू आपका ट्रैकिंग डाई होता है जो कि इलेक्ट्रोफोरेसिस में इस्तेमाल होता है। आंसर यही वाला था। नॉर्दर्न ब्लॉटिंग की खोज किसने की थी? एल्विन स्टार्क ने। सदर्न की, सदर्न ब्लॉटिंग की खोज सदर्न ने, फिर रीटर और रीजर ने वेस्टर्न की। ये आपका नॉर्दर्न, ये आपका सदर्न और ये आपका ईस्टर्न। इनमें ये सबसे शानदार क्वेश्चन था। कितने लोगों का सही हुआ है? ये मस्त क्वेश्चन था भाई साहब, इसमें सिर्फ एक शब्द आपको दिख जाता तो आपका बहुत कुछ हो जाता। हाँ जी भाई, ये आंसर आप करेंगे, मुझे अच्छा लगेगा अगर आप लोग उत्तर देंगे इसका तो। इनमें से कौन सा कथन आपको लगता है कि मामला गलत है? जवाब दीजिए भाई, जो भी लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं। हम बड़े मजेदार क्वेश्चन था, मुझे इतना लगा, मैंने कहा यार इतना तो कोई ध्यान ही नहीं देता, रट्टा मार रखा है आपने ग्लाइकोलिसिस का, एक छोटी सी बात पर ध्यान नहीं दे रखा है। और कहिए, और कहिए, और कहते जाइए, मैं भी देखूं भैया मामला क्या है। अब देखो किसी का भी ध्यान नहीं जा रहा कि ग्लाइकोलिसिस में ऑक्सीकरण होता ही नहीं है, ये एक अनाक्सिक प्रक्रिया है और आंसर यही था, बाकी सब कुछ सही है। क्रेब्स चक्र में एक एसिटाइल कोएंजाइम में से कुल मिलाकर दो कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण, निर्माण हो रहा होता है देखा जाए तो, क्योंकि एक चीज अंदर जाती है और दो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाती है। हाँ ये बात सही है। चार जगहों पर ऑक्सीकरण की अभिक्रिया होती है, यानी कि चार जगहों पर एन ए डी एच टू बनता है, तीन जगहों पर, और एक जगह पर एफ ए डी एच टू बनता है। ये भी ऑक्सीकरण की प्रक्रिया है, सही बात है ये भी। कितने लोगों का ध्यान गया इसके ऊपर कि मैंने यहाँ पर ऑक्सीकरण लिख रखा है? थोड़ी सी स्माइली बना दो, मुझे पता है आप लोग सोचते नहीं हो जल्दी से। <coughs> Biology by Rashi and Ashok Kumar Jangid ji. मजा आया नहीं आया?
चलिए मजा आया तो और मजे लेते हैं। ग्लूकोनियोजेनेसिस की प्रक्रिया द्वारा ग्लूकोज के निर्माण के लिए शुरुआती पदार्थ निम्न में से कौन हो सकते हैं? क्या कोई कार्बनिक अम्ल हो सकता है क्या? हाँ। ऑक्सैलो एसिटेट क्या होता है? Oxalo acetic acid, citric acid, citric acid, ये सब क्या होते हैं? कार्बनिक अम्ल ही तो होते हैं। अमीनो अम्ल हो सकता है, वसी अम्ल यानी कि फैटी एसिड हो सकता है। आंसर है उपरोक्त सभी। आ, अगर परिभाषा पर चला जाए जो कि मैं यूजुअली दिया करता हूं, gluconeogenesis is the formation of glucose other than the carbohydrate source, यानी कि कार्बोहाइड्रेट के अलावा, अलावा किसी अन्य स्रोत से बनाओ आप। यकृत और पेशी के बीच में चलने वाले कोरी चक्र, कोरी चक्र किस लिए होता है वैसे देखा जाए तो, कि लैक्टेट को वो ग्लूकोज में कन्वर्ट करवाए। तो इनमें से कौन सी चीज पार्टिसिपेट नहीं करती? पायरुवेट करता है, एलेनिन का कन्वर्जन होता है, पायरुवेट जो है एलेनिन में कन्वर्ट होता है, ग्लूको ब्लड में एलेनिन के रूप में घूमता है। लैक्टेट होता है, आंसर है डी, ये नहीं होता। निम्न में से किस सैकेराइड के बनने में ग्लूकोज का सम्मिलन नहीं होता? माल्टोज क्या होता है? ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज होता है। मजे की बात है, सेलोज, सेलोबायोज भी ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज ही होता है, लेकिन inulin is the polymer of fructose. बड़ा अच्छा क्वेश्चन था ये। आपने अगर मेरा वो बायोमोलिक्यूल्स वाला वीडियो देखा था तो उसके अंदर आ गया होगा। कार्बोहाइड्रेट की जांच के लिए इनमें से किस रिएजेंट का इस्तेमाल किया जाता है? आ, ध्यान रखना है, आयोडीन सॉल्यूशन होता है, फेलिंग सॉल्यूशन होता है, टॉलेन रिएजेंट होता है, सभी चीजें इस्तेमाल हो सकती है। Answer is all.